जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप देख रहे हैं, जीएस का ये टेस्ट सीरीज चलता था, अब चलेगा हमेशा। राजगीर स्थित विश्व शांति स्तूप का निर्माण कब हुआ था? तो राजगीर स्थित विश्व शांति स्तूप का निर्माण उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, यानी कि बी नंबर आंसर सही होगा। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में कौन पराजित हुआ था या विजयी कौन हुआ था? विजयी कौन हुआ था? तो हैदर अली आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किसने रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था? तो बदायूनी ने किया था। अगला प्रश्न है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत, मत्स्य महाराष्ट्र महाजनपद का राजधानी कहाँ था या कहाँ स्थित था? तो आपका राजस्थान में मत्स्य ही स्थित था। नेक्स्ट प्रश्न है, असम में सर्वप्रथम चाय असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना कब हुई? तो ये हो जाएगा अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, चूँकि बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ये जो हाथ से लिखा हुआ प्रश्न है, यह यदि आप लगाते हैं तो आप बहुत ही मजबूत किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, जैसे दरोगा का तैयारी कर रहे हैं, group d की तैयारी कर रहे हैं, ntpc cbt को, तो सबके लिए महत्वपूर्ण होगा। अगला प्रश्न देखिए, भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो भारत ट्रेड यूनियन के अध्यक्ष आपका हो जाएगा लाला लाजपत राय। ऑली बोर्ड लेकर आया है आपका फ्री मॉक टेस्ट, क्रैक करें RRB ntpc cbt two exam. जैसे टेस्ट आप दे रहे हैं तो टेस्ट का लेटेस्ट पैटर्न होगा, डिजिटल एनालिसिस मिलेगा, ऑल इंडिया आपका स्ट्रेंथ रहेगा, क्या रैंक आ रहा है उसमें आप देख रहे हैं, देख सकते हैं 120 जो आज का वर्तमान परिस्थिति में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उस तरीका से रहेगा। 90 मिनट समय दिया जाएगा, 120 मार्क्स का होगा। यदि आप group d का भी टेस्ट देना चाहते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें टेस्ट आप लगा सकते हैं, ऑली बोर्ड लेकर आया है। यदि आप सीएचएसएल का टेस्ट लगाना चाहते हैं तो भी लगा सकते हैं। यदि आप सीजीएल टायर वन का भी टेस्ट देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। इसमें ऑल ओवर इंडिया रैंक दिया जाएगा, आप लगा सकते हैं टेस्ट और फ्री ऑफ कॉस्ट, इसका कोई चार्ज नहीं है। इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम अपना लिंक दे दिए हैं, वहां से आप लिंक पर क्लिक करके और अपना नाम मोबाइल नंबर डालकर आप टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। डेली टेस्ट सीरीज इसमें लगा सकते हैं। जो भी मॉक लगाएगा उसमें ऑल ओवर इंडिया रैंक दिखाया जाएगा और जो रैंक आपका होगा, जिस सब्जेक्ट में आप कमज़ोर हैं उसे मजबूत करके आप अपना एक सीट क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बहुत सारा प्रश्न आसान भी मिलेगा, बहुत ऐसा प्रश्न मिलेगा CRENT AFFAIRS का, इसमें 20 प्रश्न आपको मिलेगा। किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो 1935 के अधिनियम में पहली बार प्रस्तुत की गई। दस्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसने किया या किसके द्वारा किया गया था? अब्दुल मंसूद के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट प्रश्न है, वघेरा विद्रोह कहाँ हुआ था? तो ये बड़ोदरा हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गद्दर पार्टी या गद्दी गदर का प्रथम अंक निम्नलिखित में से किस भाषा में प्रकाशित हुआ? गद्दर जो पत्रिका था उसके बारे में पूछा जा रहा है, तो प्रथम बार उर्दू में इसका अंक प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, मंत्रिपरिषद में शामिल नहीं है, तो मंत्रिपरिषद में कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और विभागीय मंत्री होते हैं, लेकिन कैबिनेट सचिव नहीं होते हैं शामिल। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है, कृष्णदेव राय निम्नलिखित में से किसका निर्माण नहीं कराया था? ये पूछा जा रहा है। तो निर्माण किसका नहीं कराया था? मिताक्षरा मंदिर का निर्माण नहीं कराया था, विठ्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कराया, हजार स्वामी मंदिर का निर्माण कराया था, कृष्णा स्वामी मंदिर का निर्माण कराया था कृष्णदेव राय। अब मोपला विद्रोह का नेता कौन था या थे? मोपला विद्रोह तो मुसलियार थे। कौन थे? मुसलियार। थोड़ा सा हाथ से लिखा हुआ है इसलिए, लेकिन बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ से जितने भी विद्यार्थी दरोगा पीटी का तैयारी कर रहे थे इस सेट से, तो लगभग सबका हो गया, इसलिए हम सोचे कि सब कोई इसे शेयर करें, सब कोई पढ़े। गडकरी विद्रोह 1844 का केंद्र था गडकरी विद्रोह, तो कोल्हापुर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संघ का संस्थापक कौन था? तो ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चित्रगदा उपन्यास किसके द्वारा लिखी गई? चित्रा या चित्रगदा उपन्यास किसके द्वारा लिखी गई? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। भारत, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई, ये आपको बताना है। तो कैबिनेट मिशन जो 1946 में आया था उसी के अनुसार गठित की गई, यानी बी नंबर आंसर होगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है 18 नंबर में, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब हुआ? प्रस्तावना में पूछा जा रहा है, ये नहीं कि प्रथम देखकर आप मार देंगे। तो 1976 में संविधान के प्रस्तावना में संशोधन हुआ। भारतीय संविधान के निम्न में से किस अध्याय में जनता को भारतीय मूल अधिकार दिया गया है? तो भाग 3 में मूल अधिकार और लिखते हैं ऐसे, तो इसी तरीका से 3 होता है, इसीलिए आप मूल अधिकार 3 में मारेंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? किस राज्य में लागू होते हैं? तो ये आपका त्रिपुरा में लागू होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में मूलभूत नियम निर्धारित करता है? तो आपको मालूम होना चाहिए, मूलभूत नियम पूछ रहा है तो अनुच्छेद 75 होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का सह राज्य बनाया गया। सिक्किम को भारत का पूर्ण राज्य नहीं पूछा जा रहा है, सह राज्य पूछा जा रहा है, तो 35वां संविधान संशोधन हुआ होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए।
प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकार का संरक्षक कौन है? मूल अधिकार का संरक्षक कौन है? तो न्यायपालिका है, या न्यायालय भी देता तो भी सही होता। व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए निम्न में से कौन सी रिट याचिका दायर की जाती है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए की कौन सा रिट दायर किया जाता है? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट दायर किया किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न क्या है, संविधान के अनुच्छेद 17 और 18 में क्या व्यवस्था है? तो सामाजिक समानता का व्यवस्था है। या चलिए अगला प्रश्न देखिए, वर्तमान में संविधान में कुल कितने मूल्य कर्तव्य है? तो वर्तमान में संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या 11 है। चलिए आगे देखते हैं, 25 प्रश्न हो चुका है। 27 में देखिए, संसद का लोक प्रिय सदन होता है। संसद का लोकप्रिय सदन लोकसभा होता है, चूंकि ये जनता के द्वारा चुन के आते हैं। यदि चलिए आगे बढ़िए, राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संघ एवं समवर्ती दोनों सूची के विषय पर वह अध्यादेश जारी कर सकता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? तो लाभ के पद का निर्णय संघीय संसद करेगा। राज्य के विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? तो वन वन थर्ड यानी एक बट्टा तीन। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, मुद्रास्फीति में कौन लाभान्वित होता है? जब मुद्रास्फीति होता है तो ऋणी व्यक्ति लाभान्वित होता है। लगातार बढ़ती कीमतों की प्रक्रिया होती है तो ये मुद्रास्फीति। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, दलाल स्ट्रीम कहाँ स्थित है? तो दलाल स्ट्रीम ये आपका स्ट्रीट जो है मुंबई में स्थित है, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। हट्ठी सोने के सोने की खान किस राज्य में है? तो ये आपका कर्नाटका में है सोने का खान। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो सौंदर्य का देवता शुक्र कहा जाता है। यहाँ बृहस्पति नहीं मानेंगे, शुक्र मानेंगे, चूंकि लड़कियां बृहस्पति की पूजा करती है अच्छे हस्बैंड के लिए। आ, ये बात नहीं पूछा जा रहा। यूरोप यूरोप वाली किस ग्रह की पूजा देवी के रूप में करते हैं? तो ये आपका ये लोग शुक्र का पूजा करते हैं। और वर्ष दीर्घ दीर्घतम होता है कि वर्षा दीर्घतम कहाँ पे होगा? तो नेपच्यून में, सॉरी वर्ष दीर्घ। चलिए आगे देखिए, हमारे सौरमंडल के निम्न में से किस ग्रह का द्रव्यमान न्यूनतम होता है? तो सबसे कम द्रव्यमान यानी कि बुध का होगा। फ्यूजियामा किस देश का ज्वालामुखी पर्वत है? तो ये जापान का हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 40 है, निम्नलिखित में से कौन प्रसुप्त ज्वालामुखी है? तो ये क्राकाटाओ आपका हो जाएगा। अगला है, स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार विस्तृत है? तो ये आपका 33% भाग पर पठार विकसित है। चलिए आगे देखते हैं।
थोड़ा सा धैर्य बना के रखें चूँकि समय लगता है, ये हाथ से लिखा हुआ है इसमें। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। टी मापन के द्वारा किसे मापता है? चक्रवात को टी माप से मापा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नाइजीरिया के निवासी है? तो हौसा हो जाएगा। मुखौटा नृत्य का संबंध किस शैली से है? तो कथकली हो जाएगा। मुखौटा नृत्य शैली पूछा है तो कथकली। अगला है, पन्नालाल घोष निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो बांसुरी हो जाएगा पन्नालाल घोष। निम्न में से कौन कौन उस ओमान की मुद्रा है? ओमान की मुद्रा पूछा जाए, मुद्रा बहुत पूछा जाता है, वो दरोगा हो जाए या आपका आरआरबी group d हो जाए, आरआरबी ntpc cbt टू हो जाए, तो ये रियाल हो जाएगा ए नंबर। चलिए आगे देखते हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी की स्थापना हुआ तो उन्नीस सौ चौरासी में एनएसजी की स्थापना हुई। विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पुस्तक एवं कॉपीराइट दिवस आपका तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। ये भी बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। लिम्बा राम किस खेल से संबंधित है? तो ये तीरंदाजी आपका खेलते हैं। पीपली घाट दर्रा किस पर्वत का भाग है? पीपली घाट, पीपली घाट तो ये अरावली पर्वत का भाग है। अगला प्रश्न देखेंगे, यंग प्रत्यास्था गुणांक का एसआई मात्रक क्या होगा? तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आगे देखेंगे, त्वरण ज्ञात करने के लिए कौन सा समीकरण सही है? यानी त्वरण को ए से, एक्सीलेशन ए से सूचित करते हैं तो ए बराबर हो जाएगा आपका v minus U by T, आप याद रखेंगे। समीकरण भी पूछा जाता है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, जब एक चल वस्तु की गति दुगुनी हो जाए जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगा? तो गतिज ऊर्जा चौगुनी हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं, पेंडुलम, पेंडुलम को चंद्रमा पर ले जाने पर उसकी समय अवधि क्या होगी? तो समय अवधि बढ़ेगी। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी तुल्यकाली उपग्रह की, उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो छत्तीस हजार किलोमीटर। अगला प्रश्न है, एक मनुष्य का तापक्रम साठ डिग्री सी है तो उसका तापक्रम फ़ारेनहाइट में क्या होगा? तो एक सौ चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, मशीन गंज का आविष्कार किसने किया? तो जेम्स पकल द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे, एक समुद्री मील के बराबर कितना होता है? तो एक समुद्री मील होता है एक सौ अठारह बावन मीटर। चलिए याद रखेंगे। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? कह रहा है मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो ये मेमोरी शब्द स्टोरेज से संबंधित है। मेमोरी शब्द स्टोरेज से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न है, वेबसाइट के मेन पेज को बचा कहते हैं, मेन पेज को बचा हुआ क्या कहते हैं? तो होम पेज कहते हैं वेबसाइट के मेन पेज को। परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है, तो परमाणु की प्रभावी त्रिज्या जो होती है ten to the power minus ten होगा।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो ऋणात्मक आवेश जो होता है वह बीटा कण में होता है, बीटा किरण में होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, इसमें निकेल की ऑक्सीकरण संख्या बताना है आपको, तो निकेल का ऑक्सीकरण संख्या शून्य यहाँ पे हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। जल गैस किस किसके संयोजन है? जल गैस में कौन कौन गैस मिलकर बनता है? तो सीओ और एच टू। चलिए, सर्वप्रथम मानव निम्न धातु का उपयोग किए थे, तो उपयोग पूछा है तो तांबा का उपयोग किया गया था। अगला है, पादप विज्ञान की शाखा कवक शास्त्र के किसका अध्ययन किया जाता है? तो कवक में फफूंदी का अध्ययन किया जाता है। जीवाणु की खोज किसने की? तो ल्यूमेन हॉक ने किया था, ल्यूमेन हॉक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये सौ प्रश्न का टेस्ट सीरीज चलता है, आप इसे जरूर पढ़ें। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप ये टेस्ट लगा सकते हैं। चलिए, इबोला क्या है? तो इबोला एक वायरस है, ये आपका डी नंबर आंसर हो जाएगा। ईस्ट में आ, कई जनक होता है तो मुकुलन द्वारा द्वारा होता है, द्वारा मुकुलन द्वारा होता है। ईस्ट में कायिक जनन किसके द्वारा होता है? तो मुकुलन के द्वारा होता है। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, मादा पुष्प के किस भाग में निषेचन होता है? तो अंडाशय में निषेचन होता है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन किसकी प्रक्रिया से होता है? तो जल हानि प्रक्रिया से होता है। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न है बहत्तर नंबर क्या कर रहा है, निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन है, ये पूछा जा रहा है। तो साइटोकाइनिन पादप हार्मोन है। अगला प्रश्न है, अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? तो अग्नि निर्जा रोग सेब में होता है, जो आप सेब खाते हैं जिसमें फाइबर ज़्यादा पाया जाता है। अनुवांशिकी उत्पाद उत्परिवर्तन होता है तो क्रोमोसोम में होता है अनुवांशिकी उत्परिवर्तन। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, नाइट्रोजनी आहार है तो इसमें प्रोटीन रहता है। निम्न में से किसका संश्लेषण यकृत द्वारा किया जा सकता है? तो विटामिन ए का संश्लेषण यकृत के द्वारा किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है। संक्रमण को कौन विटामिन रोकता है? तो विटामिन ए। चलिए एड्स के विषाणु, प्रश्न है एड्स के विषाणु किसे नष्ट करते हैं? तो लिम्फोसाइट आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कॉड निम्न में से किसकी किस्म है? तो ये मछली का किस्म है, मछली हो जाएगा। नेक्स्ट, इनमें से कौन मोलस्का संघ का उदाहरण है? तो मोलस्का संघ का उदाहरण आपसे पूछा जा रहा है, तो अक्स अक्स अक्सोपोटस हो जाएगा। चलिए अस्सी नंबर प्रश्न हो चुका है, आगे देखते हैं इक्यासी में क्या कह रहा है। कह रहा है एक कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र निरूपित किया जाता है किसके द्वारा? तो जल जीव जीवशालय के द्वारा, जल जीवशालय के द्वारा। डीएनए में पाई जाने वाला शर्करा क्या होता है? तो पेप्टोन हो जाएगा आपका डीएनए में पाए जाने वाला शर्करा।
बिहार में रबी की प्रधान फसल है तो ये आपका गेहूं हो जाएगा। भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार का कहाँ पे स्थित है? तो प्रतापगढ़ ये आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, केंद्र सरकार द्वारा एड्स को समाप्त करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो ये 2030 तक समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या कह रहा है, चलिए, कौन सा राज्य अपने नागरिकों को मुफ्त में पानी उपलब्ध कराने वाला भारत का पहला राज्य बना? तो ये गोवा राज्य बना। अगला प्रश्न है, विश्व एशियाड खेल 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये जापान में होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, हाल ही के दिन में भारत सरकार ने दूरसंचार के क्षेत्र में कितने प्रतिशत एफडीआई को मंजूरी दे दी है? तो एफडीआई हंड्रेड परसेंट की मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट प्रश्न है, पहला क्वाड सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की? पहला ये क्वाड सम्मेलन है, इसलिए आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण, तो अमेरिका ने किया था। चलिए आगे देखते हैं, डेटर्स नाइट 2021 सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच आ, हुआ? तो भारत और फ्रांस के बीच हुआ, ये आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना की शुरुआत किसने की? मुख्यमंत्री सुपाच्य योजना की शुरुआत किसने किया? ये आपसे किस राज्य में हुआ या कौन से मुख्यमंत्री किया, ये ऑप्शन के अनुसार देखेंगे। तो थोड़ा सा धैर्य बना के रखेंगे, चूँकि वीडियो बनाने में ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होता है। तो ये आपका हो जाएगा यूपी सरकार के द्वारा, यूपी के यूपी के द्वारा किया गया, ये नहीं। चलिए आगे देखिए, भारत की अर्थव्यवस्था को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो ये 2025 तक लक्ष्य रखा गया है पाँच ट्रिलियन डॉलर बनाने का। चौदहवां इंडियन प्रीमियर लीग 2021 का विजेता कौन बना? तो ये आपका चेन्नई सुपर किंग 2021 के विजेता। वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल कौन है? तो वर्तमान में कलराज मिश्र हो जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए, ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित कृष्ण नागर का संबंध किस खेल से है? तो ये आपका पैरा बैडमिंटन से है। अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष लाई लाई हरोबा त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मणिपुर में लाई हरोबा त्यौहार मनाया जाता है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में सीबी सीबीआई के किस पूर्व निर्देशक का निधन हो गया? तो ये आपके रंजीत सिन्हा का निधन हो गया। वैश्विक विनिर्माण जो सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? वैश्विक विनिर्माण जोखिम में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का दूसरा स्थान है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मई 2021 में आए यस तूफान का नामकरण किस देश ने किया था? तो ओमान ने किया था। अगला प्रश्न देखिए, आज़ाद आज़ादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत कब की गई थी? तो आज़ादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत कब हुई? तो 12 मार्च 2021 से। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो Exam Tour चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत।